हेलो गाइस, आज मैं आपको रूई की बाती बनाना बताऊंगी। यहाँ पे मैंने कच्चा दूध लिया है और पानी से भी आप बाती बना सकते हो। और बाती को एक साल तक कैसे स्टोर करेंगे, बाती को कैसे जलाएंगे, बाती को हम किस तरह से बनाएंगे, दो तरह की बाती मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, बहुत ही इजी और आसान तरीके से। तो गाइस आप पूरा वीडियो देखना ताकि आप आसानी से घर पर एक साल की बाती एक ही साथ में बना सकते हो और उसका स्टोर भी कर सकते हो। तो देखिए गाइज, कुछ इस तरह से हमें रुई को लेना है, गोल गोल बॉल जैसा बनाना है, बीच में रखना है और इस तरह से कच्चा दूध लेके एक ही डायरेक्शन में हमें इसको घुमाना है। तो ये हमारी प्यारी सी बत्ती बन के रेडी है। गाइस हम पूजा पाठ तो सुबह और शाम तो करते ही है, तो बाती की ज़रूरत तो पड़ती ही है। फिर से मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरह से हमें पहले रुई को लेना है, अच्छी तरह से गोल गोल करना है और इसको भी हमें इस तरह से गोल करके बॉल बनाना है और बीच में रखकर चारों तरफ को अच्छी तरह से पकड़ना है, थोड़ा खींचना है और कच्चा दूध लेकर एक ही डायरेक्शन में घुमाना है। तो ये हमारी प्यारी सी बत्ती बनके रेडी हो जाती है। आप ध्यान से देखना, इस तरह से हमें रुई को लेना है, चारों तरफ से रुई को निकाल के गोल गोल बनाना है, इसका हमें गोल गोल बॉल बनाना है, बीच में रखना है, चारों तरफ से इस तरह से पकड़ना है, अच्छी तरह से खींचना है, कच्चा दूध लेना है और एक ही डायरेक्शन में घुमाना है। तो ये हमारी प्यारी सी बत्ती बनके रेडी है गाइस। कुछ भी दिक्कत नहीं होती है, आसानी से आप बत्ती बना सकते हो। तो इस तरह से तीस या चालीस रुपए का रुई लाकर आप पूरे साल की बत्ती बना सकते हैं। अब मैं आपको ये बत्ती को एक साल तक कैसे स्टोर करेंगे वो बताऊंगी। तो बहुत ही इजी तरीका है, आप दूध से बनाओ या पानी से बनाओ फिर भी हमारी बत्ती ख़राब नहीं होती है। तो इसी तरह से मैंने एक साल की बत्ती बना ली है। तो देखिए बहुत सारी बत्ती मैंने बना ली है। अब हमें क्या करना है, इस तरह की बत्ती को हमें स्टोर करने से पहले आपको इसको कागज़ पे या तो कॉटन के कपड़े पर इस तरह से फैला देना है। सिर्फ आपको पाँच मिनट इस तरह से फैलाना है ताकि आपकी बत्ती में जो दूध या तो पानी से आपने बनाई होंगी तो ये सूख जाए। सिर्फ पाँच मिनट ही रखना है। तो देखिए गाइस, ये अच्छी तरह से सूख गई है, देखिए कड़क हो गई है, ये हिलती भी नहीं है। तो ये अब हम इसको एक साल तक स्टोर कर सकते हैं और इस तरह से दबा कर रखेंगे तो ये आपकी बत्ती खड़ी भी रहेंगी। कहीं दीदी ने मुझे कमेंट करके पूछा था कि आपकी बत्ती खड़ी नहीं रहती है, तो आप इस तरह से खड़ी भी रख सकते हो, कुछ भी नहीं होता है। और आपको जब एक हफ्ते के लिए दिए में घी डालना है और इसके बीच में ये बत्ती को रखना है और आसानी से आप बत्ती को जला सकते हैं। तो अब आप इस तरह की पॉलीथीन लेंगे, बैग लेंगे और इसमें हम ये सारी रूई की बाती को डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको पकड़ेंगे और अंदर की जो हवा है वो हमें निकाल देनी है, बिल्कुल हवा नहीं रहनी चाहिए। और अच्छी तरह से यहाँ पे हम गांठ मार देंगे, लॉक कर देंगे और इसमें से मैंने पूरी हवा निकाल दी है। तो इस तरह से दबा दबा कर हमें हवा को निकाल देना है। तो ये एक साल तक कुछ भी नहीं होता है गाइस। अब हम लंबी बाती बनाएंगे। तो गाइस इसको भी बनाना बहुत ही इजी तरीका है। तो यहाँ पे भी मैंने रुई लिया है और ये हम जहाँ से राशन लाते हैं ना वहीं से ये रुई हमें मिल जाता है गाइस। तो जिस तरह से मैंने आपको फूल बाती बनाना बताई उसी तरह से मैं आपको अब लंबी बत्ती बनाना भी दिखाऊंगी। तो इतना आसान तरीका है। अब हमें इस रुई को इस तरह से थोड़ा सा लंबा लंबा हमें लेना है। आप ध्यान से देखना। अब हम यहाँ पे दूध लगा देंगे और इस तरह से एक ही डायरेक्शन में हमें घुमाना है बस। तो ये हमारी लंबी बाती बनके रेडी है। आप जितनी भी पतली बनाना चाहते हो उतनी बना सकते हो। आप किसी भी साइड दूध लगा सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप इधर लगाए उधर लगाए, आपको जो कंफर्टेबल लगे उसी तरह से आपको ये बत्ती बनानी है। तो देखिए गाइस, आप जितनी भी पतली बनाना चाहते हो उतनी आप बना सकते हो और बहुत ही इजी तरीके से बन जाती है गाइस। तो कुछ इस तरह से हमें आपको रुई लंबा लंबा लेना है और इस तरह से हमें थोड़ा सा रुई लेना है। यहाँ पे हमें कच्चा दूध लगाना है और इस तरह से एक ही डायरेक्शन में घुमाना है ताकि आपकी बत्ती आसानी से बन जाती है। तो ये लंबी बत्ती भी बनाना बहुत ही इजी तरीका है, कुछ भी नहीं करना पड़ता है। वीडियो पसंद आए तो मित्रों में ज़रूर शेयर करना। धन्यवाद।